Hello guys, welcome back to my channel SD classes. तो आज answer key जारी हुआ है, तो आप अपना मिलान कर लीजिएगा कि कितना नंबर मेरा सही है, कितना गलत है। उसके अनुसार फाइनल कट ऑफ भी जारी होगा। तो ये है पेपर answer key, ये वाला जनरल स्टडी और सोशल साइंस और लैंग्वेज दोनों का ये answer key है। तो इसमें आप देखेंगे, ठीक, जिसका अपना अपना सेट के अनुसार मिलाना है, ठीक, जिसका आई है वही सेट इसके नीचे जो भी लाइन में है इसमें आप मिलान करना है, और जिसका जे है तो ये इसके नीचे, जिसका के है इसके नीचे, और जिसका एल है इसके नीचे मिलान करना है, ठीक। तो आप इसी तरह आप अपना मिलान कर लीजिएगा। और एक से पाँच तक क्वेश्चन एक से पाँच तक है इंग्लिश। उसके बाद क्या है, नौ से नौ से नौ से तीस तक, ठीक, नौ से तीस तक है, नौ से तीस तक है हिंदी, ठीक, जो कि भाषा का पेपर होता है जिसमें सिर्फ क्वालिफाइंग होता है, ठीक, इससे इस पर कट ऑफ नहीं बनता। और उसके बाद अब तीस तक हो गया, जिस अब तीस के बाद अब इकतीस से जो भाषा का सब्जेक्ट का पेपर है, सब्जेक्ट का पेपर मिलाएंगे अपना। तो इकतीस से स्टार्ट है, इकतीस से, ठीक, इकतीस से स्टार्ट है इसके नीचे। और जितना भी इसके इकतीस के नीचे जितना भी है इससे आप मिलान करेंगे, ठीक। जनरल स्टडी का पेपर पूरा ऐसे ऐसे देख लीजिएगा अपना। ये सोशल साइंस का है और, और ये हिंदी का है, ठीक। सब्जेक्ट अब अब प्लस हिंदी लैंग्वेज, जिसका हिंदी लैंग्वेज होगा और हिंदी सब्जेक्ट होगा, इसका ये answer key है। तो इसमें भी आपका उसी तरह मिलान करना है के जे के और एल जो भी है, ये सब आपका सेट में मिला लेना है। ये कौन सा मेरा सेट है उसके अनुसार नीचे दिए गए answer key को आप मिलाएंगे कि कौन सा मेरा सही है, कौन सा गलत है, ठीक। इसके नीचे जो भी है तो आप जाएंगे ऐसे ऐसे मिलाते जाएंगे नीचे और फाइनल अपना अनुमान देखेंगे कि मेरा कितना क्वेश्चन सही बन रहा है। जल्द ही रिजल्ट भी जारी होने वाला है। तो पंद्रह दिन, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह या बीस दिन के अंतर अंतराल में आपका रिजल्ट भी जारी हो जाएगा, ठीक है। Thank you.